जरा देखिएगा भैया कि क्या क्या होने वाला है आगे। तो भाई मैंने कहा वेदरिंग तो समझ में आ गया, लेकिन क्या वेदरिंग के बाद कुछ और होगा? तो आप बोलोगे हाँ सर बिल्कुल होगा। क्या होगा भाई? ये रॉक थी मेरी टूट गई, हो सकता है, गारंटी के साथ नहीं बोल रहा हूं मैं, मे बी पॉसिबल कि रॉक टूटने के बाद जहां पे रॉक थी पानी का फोर्स आया, हवा का फोर्स आया, कोई केमिकल रिएक्शन हुआ, जो भी हुआ हो, वो रॉक टूट गई। टूटने के बाद हो सकता है, जरूरी नहीं हमेशा हो, हो सकता है वो रॉक टूटने के बाद अपनी ओरिजिनल पोजीशन से किसी नई जगह पर जाके शिफ्ट हो जाए। सोचिए थोड़ा सा, ऐसा हो सकता है कि नहीं? भाई रॉक जहां पर थी वहीं पर टूट गई, टूटने के बाद हो सकता है जिस पानी, जो पानी आया था, जो पानी ने उसको तोड़ा था, वो पानी बहाते हुए उसको आगे ले जाए, हवा के कारण वो कहीं और शिफ्ट हो जाए, या जो भी कोई कारण रहा हो, हो सकता है कि नहीं है कि रॉक टूटने के बाद अपनी ओरिजिनल पोजीशन से किसी नई जगह पर जाके शिफ्ट हो जाए। बिल्कुल हो सकता है और होगा भी। आज नहीं होगा, कल नहीं होगा, आज से सौ साल बाद कभी ना कभी तो कोई ऐसी चीज वहां पर होगी, कोई ऐसा पानी का फोर्स आएगा, कोई ऐसा हवा का फोर्स आएगा जो उसको बहा के शिफ्ट करा देगा किसी नई जगह पे। गेटिंग my point? तो भाई ये हुआ कि मेरी रॉक की वेदरिंग तो हो चुकी है, मेरी रॉक की वेदरिंग तो हो चुकी है, ये मेरा पहला प्रोसेस था, ये मेरा पहला स्टेप है, ये मेरा पहला स्टेप हुआ कि रॉक टूटी। टूटने के बाद मैंने क्या बोला? टूटने के बाद मैंने बोला कि भैया हो सकता है ये रॉक जो आपकी थी जब टूट चुकी है, टूटने के बाद हो सकता है ये ट्रांसपोर्ट हो जाए, शिफ्ट हो जाए अपनी ओरिजिनल पोजीशन से, जहां पर टूटी थी वहां से किसी नई जगह पर जाके शिफ्ट हो जाए। हो सकता है कि नहीं? बिल्कुल हो सकता है। तो भाई ये सेकंड प्रोसेस, सेकंड स्टेप हो गया ये आपका, this is your second step. भाई टूटेगी तभी तो ट्रांसपोर्ट होगी, ऐसी की ऐसी आज रॉक यहां पे थी कल वहां थोड़ी चली जाएगी। जब उसमें से कोई पार्ट टूटेगा तभी तो वो किसी नई जगह पर जाके शिफ्ट होगा। तो ट्रांसपोर्ट हो गई भैया। अब ट्रांसपोर्ट हो गई तो किसी नई जगह पर पहुंची तो वहां पर जाके डिपॉजिट होना चालू हो जाएगी कि नहीं होगी? भाई फॉर एग्जाम्पल ये मान लीजिए रॉक है आपकी, ये टूट गई, टूटने के बाद किसी नई जगह पर जाके चली गई, तो वहां नई जगह पर जाके कुछ काम करेगी कि नहीं करेगी? वहां पर जाके डिपॉजिट होना चालू हो जाएगी, इकट्ठा होना चालू हो जाएगी वहां पे। तो तीसरा स्टेप क्या हुआ भैया यहां पे? तीसरा स्टेप ये हुआ कि यहां के बाद अब आपकी जो रॉक थी अब वो किसी नई जगह पर जाकर डिपॉजिट होना चालू हो जाएगी। तो ये हो गई आपकी तीसरी स्टेप।
This is your third step. Rock किसी नई जगह पर जाके डिपॉजिट होना चालू हो गई। गेटिंग माय पॉइंट? भाई टूटी, टूटने के बाद ट्रांसपोर्ट हुई, ट्रांसपोर्ट होने के बाद किसी नई पोजीशन पर जाके डिपॉजिट होने लगी। अच्छा एक और बात सुनिएगा, मान लीजिए ट्रांसपोर्ट नहीं हुई, मैंने ट्रांसपोर्ट के समय पर बोला था यह बात कि हो सकता है ट्रांसपोर्ट हो, हो सकता है ट्रांसपोर्ट ना हो। तो अगर ट्रांसपोर्ट नहीं भी हो रही है तो टूटने के बाद अपनी ओरिजिनल प्लेस पर ही डिपॉजिट होने लगेगी। तो ये डिपॉजिशन तो होगा ही होगा, चाहे वो किसी नई जगह पर जाके हो या अपनी ओरिजिनल पोजीशन पर ही हो। भाई रॉक टूटी, टूटने के बाद हो सकता है ट्रांसपोर्ट हो, हो सकता है ट्रांसपोर्ट ना हो, जो भी हो। अगर ट्रांसपोर्ट हो गई तो किसी नई जगह पर जाके डिपॉजिट होगी, और अगर ट्रांसपोर्ट नहीं हुई तो अपनी ओरिजिनल प्लेस पर ही डिपॉजिट होना चालू होने लगेगी। ये आ रही है बात समझ में? चलिए भैया ये बात भी समझ में आ गई। तो अब क्या होगा इसके बाद? इसके बाद क्या होगा? डिपॉजिट तो हो गई, इसके बाद क्या होगा? इसके बाद देखिएगा क्या होगा। इसके बाद भी अभी कुछ और होने वाला है। इसके साथ क्या होगा? इसके बाद एक और स्टेप होगा जिसको मैं कह रहा हूं अपहीवल। इसको मैंने फोर्थ नंबर का स्टेप बोला। अपहीवल का मतलब क्या है भाई? एक लेयर का डिपॉजिशन हुआ, उसके ऊपर दूसरी लेयर आके डिपॉजिट हुई। जरूरी नहीं कि कल हो जाए, हो सकता है पांच साल बाद हो, हो सकता है दो महीने बाद हो। एक नई लेयर आई, उसके ऊपर डिपॉजिट हो गई, फिर कुछ दिन बाद एक तीसरी लेयर उसके ऊपर डिपॉजिट हो गई, फिर चौथी लेयर, पांचवी लेयर, छठी लेयर, सातवीं लेयर, एक के ऊपर एक डिपॉजिशन होता जाएगा, तो वो अपहीवल कहलाता है। अपहीवल हो गया। इसके बाद क्या? क्या खत्म? नहीं, अभी खत्म नहीं हुआ है। ये जो अपहीवल हुआ ना, इसके बाद वापस से वेदरिंग चालू हो जाएगी वहां पे। ये एक साइक्लिक प्रोसेस है, ऐसा नहीं है कि वहां किसी नई जगह पर जाके डिपॉजिट हुई तो सॉइल बन गई, नहीं, ये कंटिन्यूअस प्रोसेस है। 24/7 अभी भी आपके घर के बाहर जो मिट्टी है उसके साथ ये सारे प्रोसेस चल रहे हैं। जो मिट्टी है ना आपके घर के बाहर, उसके साथ भी भाई हवा तो आ रही है ना, पानी भी आ रहा है, वो पानी के फोर्स के कारण जो मिट्टी आपके घर के बाहर है उस मिट्टी के पार्टिकल और ज्यादा फाइन पार्टिकल्स में हो सकता है टूट रहे हो, हो सकता है हवा उसको और ज्यादा फाइन पार्टिकल्स में तोड़ रही हो, हो सकता है पानी उसको और ज्यादा फाइन पार्टिकल्स में तोड़ रहा हो, हो सकता है कोई केमिकल उसके साथ रिएक्ट करके उसको और ज्यादा छोटे-छोटे टुकड़ों में तोड़ रहा हो।
फिर वो किसी एक जगह से दूसरी जगह ट्रांसपोर्ट भी होगी। हवा आई, बहा के ले गई, उड़ा के ले गई अपने साथ मिट्टी को। पानी आया, अपने साथ फ्लो करा के ले गया मिट्टी को। कुछ भी हो सकता है। तो अपहीवल के बाद भी जहां पर यह अपहीवल हुआ है वहां पर भी वापस से वेदरिंग का प्रोसेस चालू हो जाएगा। फिर वेदरिंग होगा, फिर ट्रांसपोर्टेशन होगा, फिर डिपोजिशन होगा, फिर अपहीवल होगा। यह प्रोसेस राउंड द क्लॉक चौबीसों घंटे सातों दिन तीन सौ पैंसठ दिन यह प्रोसेस चलता रहेगा। तो ये एंडलेस प्रोसेस है। साइक्लिक प्रोसेस मतलब एक तरीके से एंडलेस प्रोसेस है। ये प्रोसेस राउंड द क्लॉक, जब तक इस धरती, ये धरती है तब तक ये प्रोसेस चल रहा है और मिट्टी का फॉर्मेशन होता जा रहा है। आई बात समझ में? तो एक बार GATE में बहुत पहले, आज से पंद्रह बीस साल, मतलब एग्जैक्टली याद नहीं मुझे, लेकिन एक बार GATE में एक सवाल पूछा था, ये चार प्रोसेस के नाम लिख के दिए थे और इनको बोला था कि इनको प्रॉपर सीक्वेंस में जमा के बताइए कि भाई पहले कौन सा प्रोसेस हो रहा है, पहले वेदरिंग होगा कि ट्रांसपोर्टेशन होगा, डिपोजिशन होगा कि अपहीवल होगा। तो ये चार प्रोसेस को आपको एक सीक्वेंशियल ऑर्डर में जमाने का बोला गया था। तो जमा देंगे आई थिंक। भाई ये चार प्रोसेस हैं, इन चार प्रोसेस को आप आसानी से अरेंज कर सकते हैं। सबसे पहले वेदरिंग होगा, फिर ट्रांसपोर्टेशन होगा, फिर डिपोजिशन होगा और फिर अपहीवल होगा, और अपहीवल के बाद वापस से वेदरिंग का प्रोसेस चालू हो चुका रहेगा। अब एक चीज और दिमाग में आनी चाहिए, वो चीज यह है कि सर ये जो ट्रांसपोर्टेशन हो रहा है, भाई वेदरिंग क्यों हुआ ये तो मुझे समझ में आया ना, वेदरिंग फिजिकल फोर्सेस के कारण भी हो सकता है, केमिकल फोर्सेस, केमिकल रिएक्शन के कारण भी हो सकता है। ट्रांसपोर्टेशन क्यों हो रहा है? रॉक टूटने के बाद किसी नई पोजीशन पर जाके शिफ्ट क्यों हो रही है, ऐसा क्या हुआ? तो भैया हो सकता है ना पानी के कारण चली गई हो, हवा के कारण चली गई हो, खुद के वेट के कारण हो सकता है शिफ्ट हो गए। भाई कोई होती है ना, जब लैंडस्लाइड होता है आपने देखा होगा, तो बड़ी बड़ी चट्टाने, बड़े बड़े पत्थर अपने वेट के कारण ही तो नीचे गिर रहे हैं, कोई वहां पर ऊपर से आके धक्का थोड़ी देता है उसको, उनके खुद के वेट के कारण वो आगे की तरफ में किसी नई जगह पर जाके शिफ्ट हो रहे हैं। तो सवाल उठा कि सर ये ट्रांसपोर्टेशन का प्रोसेस कैसे हो रहा है? लेकिन जरूर देखिए एक और चीज फिर से समझिएगा, ये चार प्रोसेस हैं आपके, चार स्टेप हैं। वेदरिंग हो गई, वेदरिंग होने के बाद हो सकता है ट्रांसपोर्टेशन का प्रोसेस हो, हो सकता है ट्रांसपोर्टेशन का प्रोसेस ना हो। अगर रॉक टूटने के बाद, मतलब वेदरिंग के बाद किसी नई जगह पर जाके शिफ्ट नहीं होती है, ध्यान से सुनिएगा मेरे शब्दों को, रॉक थी टूट गई, कैसे टूटी उसकी कहानी हम पढ़ चुके हैं। रॉक थी आपकी टूट गई, टूटने के बाद मैंने बोला कि मान लीजिए रॉक टूटने के बाद अपनी नई, किसी नई पोजीशन पर जाके शिफ्ट नहीं हुई, जहां पर टूटी थी वहीं पर डिपॉजिट होने लगी।
ट्रांसपोर्टेशन नहीं हुआ उसका, तो उस टाइप की वहाँ उस कंडीशन में जो सॉइल मुझे मिलेगी that is known as residual soil. लिखवाऊँगा अभी मैं आपको, अभी लिखेंगे हम अगली स्क्रीन पे कि अगर वेदरिंग के बाद ट्रांसपोर्टेशन नहीं होता है, इसका मतलब क्या हुआ कि रॉक टूटने के बाद अपनी ओरिजिनल पोजीशन पर ही डिपॉजिट होना चालू हो गई और वहीं पे अपहीव भी होने लगेगी, तो उस टाइप की सॉइल को मैं नाम दूँगा रेसिड्यूअल सॉइल। ठीक है, दूसरी कंडीशन, मान लीजिए रॉक टूटने के बाद ट्रांसपोर्ट हो गई किसी भी कारण से, वो कारण की बात भी मैं करूँगा कि ट्रांसपोर्ट क्यों हुई, लेकिन अभी फिलहाल में मैंने माना कि रॉक टूटने के बाद ट्रांसपोर्ट हो गई, तो उसके बाद वो किसी नई पोजीशन पर जाके डिपॉजिट होगी और वहाँ पर अपहीव चालू हो जाएगा। तो अगर रॉक टूटने के बाद अपनी पोजीशन से शिफ्ट हो जाती है, ट्रांसपोर्ट हो जाती है, तो जो मिट्टी मुझे मिलेगी उसको मैं Transported Soil कहूँगा। तो दो तरीके की सॉइल मिली मुझे। अगर रॉक टूटने के बाद अपनी ओरिजिनल पोजीशन पर ही डिपॉजिट होना चालू हो जाती है तो उसको मैंने रेसिडुअल सॉइल बोला। अगर रॉक टूटने के बाद शिफ्ट हो जाती है, किसी नई पोजीशन पर जाके डिपॉजिट होती है, तो उसको मैं बोलूँगा Transported soil. Getting my point? तो अगली स्लाइड पे जरा इसके बारे में लिखते हैं। तो मैंने कहा पहला टाइप की सॉइल को नाम दिया मैंने रेसिड्यूअल सॉइल। हालाँकि देखिए ये सब कोई भी बातें GATE में आपसे नहीं पूछेगा, गारंटी के साथ बोल रहा हूँ, ये कोई भी चीज नहीं पूछी जाती है GATE में। लेकिन पहले भी मैंने आपको बताया था और बार-बार बताऊँगा ये बात कि कुछ चीजें ऐसी होती हैं जो हमको एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से नहीं, लेकिन सब्जेक्ट को समझने के पॉइंट ऑफ व्यू से पढ़ना पड़ता है। तो ये जो चैप्टर हम पढ़ रहे हैं ये कहीं ना कहीं उसी के लिए है कि हमको Soil Mechanics को आगे बहुत ज्यादा डिटेल में पढ़ना है, तो उसके लिए हमको ये सब बातें जानना जरूरी रहता है, सिर्फ आपकी अंडरस्टैंडिंग के लिए। GATE वाले नहीं पूछेंगे इसके बारे में। खैर, रेसिडुअल सॉइल क्या हुआ, रेसिडुअल सॉइल को हम क्या बोलेंगे? तो रेसिडुअल सॉइल का मतलब यह हुआ, इफ आफ्टर वेदरिंग, अगर वेदरिंग के बाद the rock, the disintegrated rock बोले ज्यादा अच्छा रहेगा, the disintegrated rock gets deposited in its original, या आप बोल सकते हैं नेटिव प्लेस, मतलब जहाँ पर वो रॉक थी वहीं पर टूटने के बाद डिपॉजिट होने लगी, तो उसको मैं रेसिडुअल सॉइल का नाम दूँगा। हालाँकि एक बात और याद रखिएगा, इस दुनिया में रेसिडुअल सॉइल का एग्जिस्टेंस बहुत कम है। भाई आज नहीं शिफ्ट हुई, मान लीजिए आज टूटी, आज मेरी रॉक टूट गई है, मान लीजिए आज शिफ्ट नहीं हुई, हो सकता है आज से 10 साल बाद कोई पानी आए और उसको शिफ्ट करा दे, आज से 20 साल बाद कोई हवा आए उसको शिफ्ट करा दे, आज नहीं तो कल, नहीं तो परसों, नहीं तो 10 साल बाद कभी ना कभी हर मिट्टी शिफ्ट होती है। इसलिए रेसिडुअल सॉइल का नेचर में मिलने की संभावना बहुत कम हो जाती है। आज नहीं तो कल कभी ना कभी ये टूटे हुए पत्थर, ये टूटी हुई रॉक कभी ना कभी तो शिफ्ट होगी ही होगी। तो रेसिडुअल सॉइल का एग्जिस्टेंस की बात करूँ अगर मैं, तो किताबों में ऐसा लिखा हुआ है कि 5 से 10% मिट्टी, जितनी भी मिट्टी इस धरती पर मौजूद है, उसका बमुश्किल 5, 7, 10% मिट्टी रेसिडुअल सॉइल है, बाकी तो सारी मिट्टी Transported Soil ही होती है। आई बात समझ में? तो ये तो हुई भैया मेरी रेसिडुअल सॉइल की बात। I hope कि ये रेसिडुअल सॉइल का मतलब समझ में आया होगा कि अगर मेरी रॉक टूटने के बाद अपनी ओरिजिनल प्लेस पर ही डिपॉजिट होने लगे तो उसको मैं रेसिडुअल सॉइल का नाम दे दूँगा। ठीक है, दूसरी कौन सी मिट्टी बनी भैया मेरी? दूसरी मिट्टी की अगर मैं बात करूँ तो मैंने बोला that is the transported soil. The second type of soil is transported soil. अब सवाल उठता है कि सर ये Transported Soil क्या है? तो भैया जो रेसिडुअल सॉइल थी उसमें क्या हुआ था? रॉक टूटकर जहाँ पर टूटी वहीं पर इकट्ठा होना चालू हो गई, वहीं पर डिपॉजिट होना चालू हो गई, तो उसको मैंने रेसिडुअल सॉइल बोल दिया था। Transported Soil का क्या मतलब हुआ? तो मैं इसको बोल सकता हूँ कि if the rock, if rock after weathering gets deposited in, या इसको थोड़ा सा और अलग कर लें, if the rock after weathering shifts from its original position, its original position and gets deposited at, at है ये, at a new location, बहुत ज्यादा दिमाग नहीं लगाना इन सब बातों पे। और मैं ये चीज भी आपसे पहले भी बोल रहा हूं कि ये जो मैं चीजें लिख रहा हूं आपको ये वर्ड टू वर्ड रटना भी नहीं है, ये तो सिर्फ आपके अंडरस्टैंडिंग के लिए मैं हर चीज को दो दो लाइन में लिख दे रहा हूं, सो that इसको पढ़ के आपके दिमाग में ये सारी चीजें बैठ जाएं। ये डेफिनेशन रटनी नहीं है, अभी तक जितनी भी बातें मैंने बताई थी उसको रटना नहीं है, सिंपल अंडरस्टैंडिंग है। एक बेसिक अंडरस्टैंडिंग रखेंगे तो ये सारी बातें आप अपने शब्दों में भी एक्सप्लेन कर सकते हैं अगर कभी किसी एग्जाम में जरूरत पड़ी तो। तो भाई Transported Soil क्या हुआ, तो हमने बोला कि भैया अगर आपकी जो रॉक थी वो टूटने के बाद किसी नई पोजीशन पर जाके डिपॉजिट होती है तो उसको मैंने Transported Soil का नाम दे दिया। अब एक सवाल आखिरी बचता है कि सर ऐसी कौन सी चीजें थी, ऐसे कौन से फैक्टर्स थे जिसके कारण मेरी जो रॉक थी टूटने के बाद किसी नई जगह तक पर पहुंच गई। कोई ना कोई चीज तो आई होगी ना जो उसको एक जगह से दूसरी जगह पर शिफ्ट कराने में हेल्प करी होगी। भाई ऐसा तो नहीं है कि आज यहां थी कल वहां पहुंच गई, कैसे पहुंची, अपने आप पहुंच गई, कोई ना कोई कारण तो रहा होगा। हो सकता है कोई पानी आया हो, वो पानी अपने साथ उसको फ्लो करा के ले गया हो, बहुत तेज हवा आई हो, वो हवा उसको अपने साथ फ्लो करा के ले गई हो। हो सकता उसके खुद के वेट के कारण वो एक जगह से दूसरी जगह शिफ्ट हो गई हो, लुढ़कते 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 अपनी एक जगह से दूसरी जगह पर शिफ्ट हो जाए। ऐसे बहुत सारे कारण हो सकते हैं जिसके कारण ये रॉक टूटने के बाद एक जगह सर से दूसरी जगह पर शिफ्ट हो गई हो। आई बात समझ में? तो कौन-कौन से कारण है जरा उसको देखते हैं, और उसके साथ ही आपका ये जो इंट्रोडक्शन वाला पार्ट है that will be finished, ये खत्म हो जाएगा। और भी चीजें हैं जो आती रहेंगी, कुछ थियोरेटिकल चीजें हैं जो आपको आती रहेंगी। हालांकि GATE के पॉइंट ऑफ व्यू से मैंने पहले भी बताया था कि ये चैप्टर आपका बहुत ज्यादा सिग्निफिकेंस नहीं रखता है GATE के लिए, लेकिन उसके अलावा जो दूसरी परीक्षाएं होती हैं वहां पर इस चैप्टर का थोड़ा सा इंपॉर्टेंस बढ़ जाता है। खासकर स्टेट लेवल की कोई परीक्षा है या फिर जूनियर इंजीनियर लेवल की कोई परीक्षा है तो वहां पर इसमें से कई बार सवाल पूछ लेते हैं, क्योंकि जूनियर इंजीनियर या स्टेट इंजीनियरिंग सर्विसेज में आप देखेंगे तो ज्यादातर वन लाइनर क्वेश्चंस ही पूछे जाते हैं। सिंपल पढ़े, पता है तो टिक लगा दीजिए, नहीं तो फिर कोई कंसेप्ट का इन्वॉल्वमेंट नहीं होता है उस टाइप के क्वेश्चंस में। खैर, सवाल उठा कि भाई किन कारणों से ये रॉक टूटने के बाद ट्रांसपोर्ट हुई है, जो उन कारणों को जरा देख लेते हैं, और उसके साथ ही फिर ये वाला जो पार्ट था आपका इंट्रोडक्शन पार्ट, उसको हम लोग फिनिश करेंगे। तो what are the different modes of transport, what are the different reason of transport, mode of transport बोल सकते हैं, कारण बोल सकते हैं, जो भी बोलना है। तो मैं बात करूं Modes Of Transport की, किसका ट्रांसपोर्ट कर रहे हैं भैया? रॉक का ना। जो रॉक थी जो टूट चुकी थी, टूटी कैसे थी? फिजिकली या केमिकली, जैसे भी टूटी रही हो, टूटने के बाद मेरी रॉक में, मेरी रॉक एक जगह से दूसरी जगह पर शिफ्ट हुई, तो किन कारणों से शिफ्ट हुई है, क्या मोड्स हैं ट्रांसपोर्ट के, उन कारणों को जरा देखते हैं। सबसे पहला कारण जो कि दुनिया में हर जगह मौजूद रहता है, उसको मैंने कहा एयर या विंड, हवा बोल दीजिए, एयर या विंड, ये तो हर जगह मौजूद हो गई भाई। एक बार मैंने माना चलो कहीं पर पानी नहीं है, लेकिन हवा तो होगी ना इस धरती पर हर जगह। तो ये हवा उस टूटी हुई पत्थर को, उस टूटे हुए रॉक को एक जगह से दूसरी जगह शिफ्ट कराने में हेल्प करेगी। तो पहला मोड ऑफ ट्रांसपोर्ट मैंने बोला एयर या विंड। और इस मोड ऑफ ट्रांसपोर्ट, इस हवा के कारण अगर आपकी रॉक एक जगह से दूसरी जगह पर शिफ्ट होती है, तो जो मिट्टी आपको मिलने वाली है, जो सॉइल आपको मिलने वाली है, उस सॉइल को मैं नाम देता हूं एओलिन का, A E O L I N E, aeolian. अगर हवा के कारण आपकी रॉक एक जगह से दूसरी जगह पर शिफ्ट हुई है, टूटकर ही तो शिफ्ट हुई होगी, वेदरिंग हो चुकी थी, वेदरिंग के बाद हो रहा है ना ट्रांसपोर्ट, तो अगर आपकी रॉक वेदरिंग के बाद हवा के कारण एक जगह से दूसरी जगह पर शिफ्ट हुई है, तो जो मिट्टी आपको वहां पर मिलेगी उस मिट्टी को मैं एओलिन का नाम देता हूं, A O E L I N E. ये अगर आपको पी जैसा दिख रहा हो तो इसको मैं एल कर देता हूं, L I N E, aeolian. ठीक है भैया। और क्या हो सकता है मोड ऑफ ट्रांसपोर्ट? दूसरा मोड ऑफ ट्रांसपोर्ट भैया मैं बोल रहा हूं रनिंग वाटर। दूसरा मोड ऑफ ट्रांसपोर्ट मैंने बोला रनिंग वाटर। अब ये रनिंग वाटर क्या है सर? पानी तो पानी होता है, रनिंग वाटर का क्या मतलब है? बहता हुआ पानी, मतलब नदी की बात कर रहा हूं मैं यहां। बहता हुआ पानी कौन सा पानी है जो फ्लो कर रहा है? भाई हर पानी फ्लो करता नो डाउट, लेकिन रनिंग वाटर का मतलब रिवर है। तो अगर नदी अपने साथ पार्टिकल्स को फ्लो कराते हुए ले जा रही है, तो जो मिट्टी आपको मिलने वाली है उस मिट्टी को क्या नाम देते हैं? नाम सुने होंगे जरूर आपने, एलयूवीएल, नदी के किनारे जो मिट्टी आपको मिलती है, या जब नदी के अंदर में डुबकी लगाते हैं, नदी के अंदर, नदी के बेड पर जो मिट्टी आपको मिलती है, वो मिट्टी कहां से आई? कहीं ना कहीं से तो पानी के साथ ही फ्लो करते हुए आई होगी ना। उस मिट्टी को नाम दिया जाता है एल्यूवियल सॉइल। नदी के किनारे, नदी के बेड के नीचे, नदी की सतह पर जो मिट्टी आपको मिलती है वो कहां से आई? वो जो नदी का पानी था वो अपने साथ ही तो इसको कैरी करते हुए लाया होगा कहीं ना कहीं से। उसको मैं एल्यूवियल सॉइल कह देता हूं। और कौन सी चीज हो सकती है? रनिंग वाटर हो चुका है, एयर हो चुका है, और कौन सी कारण बन सकते हैं भैया ट्रांसपोर्ट के, बताएं जरा। समुद्र का पानी भी तो हो सकता है, सी वाटर भी तो हो सकता है। इस सी वाटर के कारण जो आपको सॉइल मिलेगी, सी वाटर अगर ट्रांसपोर्ट करा रहा है समुद्र के तल पे, समुद्र के बेड पे अगर कोई अवेलेबल है, समुद्र के तल पे जो मिट्टी अवेलेबल है वो भी तो कहीं ना कहीं से फ्लो करते हुए ही आई होगी। उस मिट्टी को क्या नाम देंगे? उस मिट्टी को आप सिंपली बोल देंगे that is the marine soil. उस मिट्टी को आप नाम दे देंगे मरीन सॉइल का। ठीक है भैया। और का कौन सा कारण बन सकता है? ग्लेशियर्स। जो ग्लेशियर्स हैं, क्या ग्लेशियर हेल्प करेगा रॉक, डिसइंटीग्रेटेड रॉक को एक जगह से दूसरी जगह शिफ्ट कराने में? बिल्कुल करेगा। ग्लेशियर्स भी टूटे हुए रॉक को एक जगह से दूसरी जगह पर ट्रांसपोर्ट कराने में हेल्प कर सकते हैं। तो चौथा जो मोड ऑफ ट्रांसपोर्ट हो सकता है, जो चौथा मोड ऑफ ट्रांसपोर्ट हो सकता है आपका, उसको मैं क्या बोल दूं भैया? जो चौथा मोड ऑफ ट्रांसपोर्ट आपका है उसको मैं नाम दे देता हूं, चलिए, ग्लेशियर्स का। तो ग्लेशियर के कारण जो सॉइल आपको मिलेगी उस सॉइल को मैं नाम देता हूं ग्लेशियल ड्रिफ्ट का। अगर ग्लेशियर के कारण रॉक के टुकड़े, डिसइंटीग्रेटेड रॉक किसी एक जगह से दूसरी जगह पर शिफ्ट हो रही है तो उसको मैं ग्लेशियल ड्रिफ्ट का नाम दे दूंगा। एक और last mode of mode of transport हो सकता है। एक लास्ट मोड ऑफ ट्रांसपोर्ट की अगर मैं बात करूं आपके साथ, तो that is the self weight.
भाई पत्थर, टूटे हुए पत्थर का खुद का वेट भी तो उसको एक जगह से दूसरी जगह पर शिफ्ट कराने में हेल्प कर सकता है। तो अगर डिसइंटीग्रेटेड रॉक अपने खुद के वेट के कारण एक जगह से दूसरी जगह पर शिफ्ट हो रही है तो जो मिट्टी आपको मिलेगी उसको मैं कोलुवियल सॉइल का नाम देता हूं। कोलुवियल, इसको आप टालूस भी कह सकते हैं, T A L U S. So फिर भाई अगर रॉक टूटने के बाद उसके खुद के वेट के कारण एक जगह से दूसरी जगह पर शिफ्ट हो गई तो जो मिट्टी आपको वहां पर मिलेगी उस मिट्टी को मैं कोलुवियल सॉइल का नाम दे देता हूं, या टालूस भी कह सकते हैं आप, टालूस भी बोलते हैं, कोलुवियल भी बोल सकते हैं। तो ओवरऑल अगर हम देखें, अगर मैं ओवरऑल देखूं तो भैया इतने मोड ऑफ ट्रांसपोर्ट की बात मैंने की, आई होप कि दिख रहा होगा आपको, थोड़ा सा मैंने जूम इन करके आपको दिखा रहा हूं। सबसे पहला मोड ऑफ ट्रांसपोर्ट मैंने कहा एयर, भाई जो हर जगह मौजूद है, पानी हो ना हो, ग्लेशियर हो ना हो, लेकिन हवा तो है ना। हवा आज नहीं तो कल, नहीं तो परसों, नहीं तो आज से दस साल बाद कभी ना कभी उस टूटे हुए रॉक को एक जगह से दूसरी जगह शिफ्ट कराएगी। और जब कराई तो जो मिट्टी आपको मिली उसको मैंने कहा एओलिन। रनिंग वाटर मतलब नदी के पानी ने अगर आपकी मिट्टी टूटे हुए रॉक के टुकड़ों को एक जगह से दूसरी जगह पे शिफ्ट कराया तो मैंने उसको कहा एल्यूवियल सॉइल। समुद्र के पानी के कारण अगर ये ट्रांसपोर्टेशन का फिनोमेना हो रहा है तो मिट्टी को मैंने कहा मरीन सॉइल। ग्लेशियर के कारण हो रहा है तो ग्लेशियल ड्रिफ्ट, और खुद के वेट के कारण हो रहा है तो कोलुवियल सॉइल। तो ये कुछ मोड ऑफ ट्रांसपोर्ट हैं जिसके कारण आपकी रॉक टूटने के बाद एक जगह से दूसरी जगह पर शिफ्ट हो सकती है। ठीक है भैया, तो देखिए आज की अगर हम बात करें अभी फिलहाल के इस लेक्चर की, तो हमने ये देखा कि जिस सॉइल के बारे में हमको पढ़ना है आगे, सॉइल की प्रॉपर्टी समझनी है, सॉइल के ऊपर में स्ट्रेसेस जो आ रहे हैं उसके बारे में समझना है, बहुत सारी बातें करनी है सॉइल की। लेकिन ये सॉइल बनी कैसे, ये हमारे लिए, हमारे खुद के नॉलेज के लिए जानना जरूरी था। पहले भी मैंने बोला एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से ये टॉपिक बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है GATE के लिए, तो लेकिन ये जानना जरूरी था हमको क्योंकि सॉइल कहां से आई ये जानना हमारे लिए जरूरी हो जाता है हमारी खुद की अंडरस्टैंडिंग के लिए। तो हमने ये जाना कि भैया जो रॉक थी, एक समरी आपको दे देता हूं पांच मिनट में, and that will be a end of this introduction chapter. Soil का इंट्रोडक्शन का जो पार्ट था वो यहीं पे फिनिश होगा। अगले लेक्चर में जो आपकी बातें चालू होंगी वहां से एक्चुअल सिलेबस जो एग्जाम में पूछा जाता है वो चालू होगा।
तो आज हमने ये देखा कि भाई जो हमारी सॉइल थी ये बनी कैसे, तो एक रॉक थी, उसका डिसइंटीग्रेशन हुआ, मतलब वेदरिंग हुआ, तो मुझे सॉइल मिला। ये जो वेदरिंग था ये दो तरीके से हो सकता था, फिजिकली या फिर केमिकली। फिजिकल फोर्सेस मतलब हवा का फोर्स, पानी का फोर्स, खुद का वेट, अर्थक्वेक, टेम्परेचर वेरिएशन, इन सब के कारण अगर रॉक आपकी टूटी है तो वो फिजिकल वेदरिंग है। एटमॉस्फेयर में जो गैसेस हैं वो गैसेस जब इस रॉक के साथ कॉन्टैक्ट में आएंगी, कुछ केमिकल रिएक्शंस हुए, ऑक्सीडेशन हो सकता है, कार्बोनेशन हो सकता है, जो भी रिएक्शन हुआ हो, उस रिएक्शन के कारण अगर रॉक टूट रही है तो वो केमिकल वेदरिंग हो गया। वेदरिंग होने के बाद जब रॉक आपकी टूट गई है, टूटने के बाद हो सकता है रॉक जहां पर टूटी थी वहीं पर डिपॉजिट होने लगे, या हो सकता है किसी नई पोजीशन पर शिफ्ट हो जाए। अगर नई पोजीशन पर शिफ्ट हो जा रही है तो वो Transported Soil है, और जहां पर टूटी थी वहीं पर इकट्ठी हो जा रही है, डिपॉजिट हो जा रही है, तो वो रेसिडुअल सॉइल है। Transported Soil कितने प्रकार की हो सकती हैं, तो ये कुछ मैंने आपको एग्जांपल्स दिए हैं कि मोड ऑफ ट्रांसपोर्ट के हिसाब से आप सॉइल को क्लासिफाई कर सकते हैं कि अगर मोड ऑफ ट्रांसपोर्ट एयर है तो soil is aeolian, running water है तो the soil is alluvial, sea water है तो मरीन सॉइल, ग्लेशियर है तो ग्लेशियल ड्रिफ्ट, और सेल्फ वेट है तो the soil is colluvial soil. तो ये हुई कुछ बातें जिसमें हमने ये जाना कि भैया सॉइल आई कहां से। नेक्स्ट चैप्टर जो नेक्स्ट टॉपिक हमारा रहेगा वहां से ही सबसे ज्यादा क्वेश्चन फ्रेम होते हैं। जैसा मैंने आपको सिलेबस जब मैंने डिस्कस किया था तब भी बताया था कि जो इस पूरे Soil Mechanics का सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट है that is the phase relationships. अगर फेज रिलेशनशिप की कहानी समझ में आ गई आपको तो आगे का Soil Mechanics आपके लिए बहुत आसान हो जाता है, और अगर फेज रिलेशनशिप में जरा सी भी उलझन हुई तो आगे का Soil Mechanics समझना थोड़ा सा कठिन हो जाएगा। इसलिए जो नेक्स्ट चैप्टर हमारा रहेगा फेज रिलेशनशिप का, वो बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर है एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से भी और आगे की Soil Mechanics को समझने के लिए भी वो चैप्टर बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाएगा। तो अगला चैप्टर जब हम लोग देखेंगे वो फेज रिलेशनशिप का रहेगा, बहुत इंपॉर्टेंट, और हर साल चाहे वो GATE की परीक्षा हो चाहे कोई दूसरी एग्जाम हो, हर एग्जाम में फेज रिलेशनशिप में से सवाल आएगा ही आएगा। 101% की गारंटी के साथ मैं बोल रहा हूं आपको, फेज रिलेशनशिप से सवाल आपको हर साल आपके GATE के एग्जाम में मिलता है। इनफैक्ट GATE के अलावा जो दूसरे एग्जाम्स होते हैं, चाहे वो इंजीनियरिंग सर्विसेज हो चाहे स्टेट लेवल का कोई एग्जाम हो, हर एग्जाम में फेज रिलेशनशिप से सवाल मिलने की संभावना शत प्रतिशत रहती है। 100% की गारंटी के साथ फेज रिलेशनशिप से सवाल आपको मिलेगा। क्या होता है फेज रिलेशनशिप, क्या चीजें उसमें पढ़नी है, वो सारी बातें हम लोग नेक्स्ट लेक्चर में देखेंगे। आज के लिए ये हमारा टॉपिक था, that is the introduction part कि सॉइल कहां से आई, एक जनरल इंट्रोडक्शन था।
आगे के Soil Mechanics को समझने के लिए ये चीज का बैकग्राउंड होना आपके लिए जरूरी है। एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से दोबारा रिपीट कर रहा हूँ, एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से, GATE के पॉइंट ऑफ व्यू से ये चैप्टर इंपॉर्टेंट नहीं था। ठीक है, तो ये खत्म होता है आपका इंट्रोडक्शन पार्ट। अगले लेक्चर में अगले टॉपिक के लिए हम लोग मिलेंगे, that is the phase relationship. इन सब चीजों को एक बार वापस से पढ़िएगा, रिवाइज करिएगा, खुद के नोट्स डेवलप करने की कोशिश करिए, सो दैट आपके पास एक रेडी टू यूज मटेरियल रहे आपके पास, आपके खुद का लिखा हुआ, जो एग्जाम के आखिरी दिनों में आपको हेल्प करेगा। ठीक है, चलिए आज के लिए यहीं पे खत्म करते हैं। नेक्स्ट लेक्चर में हम लोग मिलेंगे फेज रिलेशनशिप के साथ। तब तक के लिए tata bye bye and thank you.